हमारे पूर्वच कर गए है कि जीने के लिए तीन चीजों की आउसकता पड़ती है जो है रोटी, कपड़ा और माकान मगर आज के आधुनिक दुनिया में इसमें एक और चीज जोड़ने की जरुवत है जो है इंटरनेट इंटरनेट या सोसल मीडिया के आज के दिन में हर चीज के लाब और हानी दोनों होते है इंटरनेट की बहुत सारी हानिया भी है जिसमें से एक है साइबर क्राइम यह साइबर क्रिमनल्स या हैकर्स पुरी दुनिया में मौजूद है जो किसी भी व्यक्ति के डिटेल्स या उसके बैंक एकाउंट से पैसे बड़े ही आसा 183 को हुआ यह पहला किसोर यानि टीनेजर साइबर क्रिमिनल है इसने छे साल की उमर में हैकिंग की दुनिया में कदम रखा था और जब वह 13 साल का हुआ तब उसने कॉम्रेड स्क्रीन को अपयोग करके कंप्यूटर सिस्टम क्रैक करना सुरू किया इनके कुछ सुरुवात आक्रमनों में बेल साउथ और मियामी डैट स्कूल के सिस्टम सामिल थे लेकिन जब इन्होंने गैर कनोनी चीजों की तरफ ध्यान दिया तब इनके लक्ष और भी बड़े हो गए साल 1999 में जेम्स ने डियूलस वर्जीनिया में एक डिफेंस ट्रेट रिडक्शन एजेंसी यानी डी टी आरे सरवर पर एक बैक डॉर स्थापीत किया डी टी आरे सेंट राज अमेरिका का वार अफ्षा विवाग है जो उसके लिए संभावित खत्रों पर नजर रखता है इस बैक डॉर के कान वो सारी हजारों हजा इन्फोर्मेशन उसके पास चली गई इसके बाद उसने नासा कोड भी डाउनलोड किया जो इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन के तापमान को नियंत्रित करता है वा हैकिंग मजे के लिए करता था और फिर उसके साथ छेड़चाड भी किया करता था 26 जनवाई 2000 को जेम्स को गिरफतार किया गया और 18 माई 2008 को जेम्स ने अपने आपको गोली मार कर आत्म हत्या कर ली नमबर फोर केविन मिटनिक केविन डोनाड मिटनिक का जन वैंडियूस कैलिफॉर्णिया में 6 अगस्ट 1963 को हुआ लेकिन उसका बज़पन लॉस एंजिलिस में भी था उन्होंने कैलिफॉर्णिया के मोन्रो हाइ स्कूल में अपनी पढ़ाई की और अपनी ग्रेजुएशन एंजिल स्पियर्स कॉलेज में की उन्होंने 12 साल की उम्र में हैकिंग सीख ली थी और तब एक लॉस एंजिलिस के बस में इस्तमाल किये गए पंच कोट को पहली बार उन्होंने है 16 साल की उम्र में उन्होंने डी ए सी कंप्यूटर नेटवर्क में सेंध लगाई और कमपनी के सॉफ्ट्वेर की नकल की जिसके कान वे पहली बार बारा महिने के लिए जेल गए पर बाहर निकलने के बाद वे सुधरे नहीं उन्होंने दिसंबर 1997 को याहू वेबसाइट को भी हैक किया और उन्हें फिर 46 महिने की जेल हुई उन्हें 21 जनौवी 2000 को लिलिस किया गया और उन्हें सुरू में लैंड लैन टेलिफोन के लावा किसी भी संचार तक्निक का उप्योग करने से मना किया गया था इसके बाद उन्होंने हैकिंग छोड़ दी और वे एक लेखक और अमिर्कन कंप्यूटर सिक्राइटी कंसल्टेट बन गए नमबर थ्री केविन पॉल्सेन केविन पॉल्सेन का जन 30 नमबर 1965 को पासाडेना केलिफोर्निया में हुआ ये एक ब्लैक हैट हैकर थे जिसका मतलब है कि ये उन लोगों के प्रसनल कंप्यूटर को हैक किया करते थे एक जून 1990 को पॉल्सेन ने लॉस एंजल्स रेडियो स्टेशन के सभी टेलिफोन लाइनों को हैक किया था और जब फेडरल सेंटर ब्यूरो आफ इंवेस्टिगेशन ने पॉल्सेन का फिचा करना सुरू किया तो वे एक भगोले के रूप में अंडरग्राउंड हो गये और अप्रिल 1991 को पॉल्सेन को गिरफतार कर लिया गया और तीन साल तक उनके ऊपर कारवाई हुई जून 1994 में पॉल्सेन को साजिस, धोकादली और वायर टैपिंग के साथ मामलो में दोसी ठाराया गया और उन्हें पांच साल की सजा सुनाई गई और साथ ही उनकी रहाई के तीन साल तक कंप्यूटर या इंटरेट के इस्तिमाल पर भी परतिबन लगाया गया पॉल्सेन ने जेल से छुटने के बाद खुद को एक पत्रकार बना लिया और हैकिंग को हमेशा के लिए छोड़ दिया नमबर टू, एड्रियन लामो एड्रियन अलफॉनसो लामो अटवूट का जन 20 फरवरी 1981 को बोस्टेन के पास मैनाचूसेट्स में हुआ था उनके पिता का नाम मारियो रिकार्डो लामो था जो कॉलंबियाई थे लामो एक वाइट हैकर थे जिसका मतलब है कि वे अपनी स्किल्स का उप्योग अच्छे कामों में करते थे इन्होंने सबसे पहले www यानि वर्ल्ड वाइड वेब को हैक किया और उसके बाद उसमें जो सुरक्षा को लेकर खामिया थी उसे ठीक किया वे चाते थे कि उन्हें इससे जुड़ा हुआ कोई काम मिल जाए जिसके कानवे लोगों की मदद कर सके मगर जब ये सब ये कर रहे थे उसी बीच दन न्यू यॉर्क टाइम्स ने इनके खिलाफ पुलिस कंप्लेन कर दी जिसके बाद 15 महिने की जाज के बाद अगस 2003 में उनकी गिरफतारी का वारेंट जारी किया गया और 9 सेप्टेंबर 2003 को उन्होंने सरेंडर कर दिया उन्हें दो साल की प्रोबेशन की सिरा सुनाई गई और 65 हया डॉर्ड का जुर्माना भी किया गया लामो का 14 मार्स 2018 को वीचिटा कंसास में 37 वर्ष की उम्र में निधन हो गया नमबर वन गैरी मैकिनन इनका जम 10 फरवरी 1966 को हुआ था ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा हैकर है मैकिनन पर फरवरी 2021 और मार्स 2022 के बीच लंडन में अपनी प्रेमिका की चाची के घर में सोलो नाम का इस्तिमाल करते वे 13 महीने के आउधी में संतानवे संग तराज अमेरिका के सैन और नासा कंप्यूटरों में हैकिंग का रोप लगाया गया था उन अधिकारियों ने कहा कि उन्होंने ऑपरेटिंग सिस्टम से महदोफून फाइल्स को डिलिट कर दिया और सारे नेटवर्स को 24 घंटे के लिए जैम कर दिया मैकिनन ने सेना की वेबसाइट पर एक नोटीज भी पोस्ट किया था कि आपकी सुरक्षा बखवास है अमेरिकन अधिकारियों ने ये भी कहा कि मैकिनन की दोड़ा खड़ी की गई समस्या को ठीक करने में उन्हें लगबख साथ लाग डॉलर यानि अगर पसंद आया तो इसे अपना वह मूले लाइक जोर दे और अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करके औल कॉप्सन जोर सेलेक्ट करें तो जार मिलते हैं निए वीडियो में तब तक के लिए जैधरतीमा